अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम Exercise 1.3 का question number 5 and 6 complete करेंगे। क्वेश्चंस को अच्छी तरह से समझने के लिए वीडियो को पूरा देखें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 की स्टेटमेंट समझ लेते हैं। इसकी स्टेटमेंट है हमारे पास simplify by expressing in the form a plus b iota. In questions को हमने सिंप्लीफाई करना है और हमने उसकी फॉर्म बनानी है a plus b iota. Question number 5 का फर्स्ट पार्ट आपके सामने गिवन है। वैल्यू हमारे पास है 5 plus 2 square root minus 4। अब यहाँ देखिए आपके पास वैल्यू में कहीं भी आपको आयोटा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन हमें यहाँ पे फॉर्म चाहिए ए प्लस बी आयोटा। एक बात आपने याद रखनी है कि हमारे पास आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन। अगर हम यहाँ से दोनों साइड पे स्क्वायर रूट ले लें तो हमारे पास आ जाएगा iota square into square root is equal to minus one का square root. Square square root के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आयोटा की वैल्यू आ जाएगी स्क्वायर रूट माइनस वन। इन क्वेश्चन में हमने ये वैल्यू यूज़ करनी है और इसे सॉल्व करना है। वैल्यू आपके सामने गिवन है 5 plus 2 square root minus four, ये हमारे पास आ जाएगा 5 प्लस 2। यहाँ से हम माइनस वन को सेपरेट कर लेते हैं और 4 को सेपरेट कर लेते हैं, हमारे पास आ जाएगा माइनस वन मल्टीप्लाई बाय 4। अब हम इन दोनों का स्क्वायर रूट भी सेपरेट कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा minus one square root into four square root. अब यहाँ पे देखें हमारे पास माइनस वन स्क्वायर रूट की वैल्यू आई थी आयोटा। आयोटा इक्वल होता है स्क्वायर रूट माइनस वन के and square root minus one equal होता है आयोटा के। सो हम यहाँ पे लिख सकते हैं 5 प्लस 2 आयोटा, 4 को हम लिख सकते हैं 2 का स्क्वायर, स्क्वायर स्क्वायर रूट के साथ कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आ जाएगा 5 प्लस 2 आयोटा इंटू 2। इन दोनों वैल्यूज़ को हम मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 5 प्लस 4 आयोटा। अब यहाँ पे देखें हमारे पास ये फॉर्म आ गई ए प्लस बी आयोटा की, जो कि हमें चाहिए थी। यही हमारा फाइनल आंसर है जो कि हमने फाइंड आउट करना था। I hope कि आपको इस क्वेश्चन की समझ आ गई होगी। अब हम करते हैं इसका सेकंड पार्ट। क्वेश्चन नंबर 5 का सेकंड पार्ट आपके सामने गिवन है। यहाँ पे हमारे पास दो ब्रैकेट्स हैं, इनको हम सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा 2 प्लस, अब यहाँ से हम माइनस वन को अलहदा कर लेंगे और 3 को अलहदा कर लेंगे, हमारे पास आ जाएगा minus one multiply by 3। Same इसी तरह से इस ब्रैकेट को भी सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा माइनस वन मल्टीप्लाई बाय 3। अब यहाँ से हम स्क्वायर रूट माइनस वन को सेपरेट कर लेंगे, स्क्वायर रूट 3 को सेपरेट कर लेंगे। सेम इसी तरह से इस ब्रैकेट को भी सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे हमने पढ़ा था कि square root minus one equal होता है आयोटा के, सो जहाँ पे स्क्वायर रूट माइनस वन है उसके इक्वल हम रख देंगे आयोटा। सो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 2 प्लस आयोटा इंटू 3, यहाँ पे आ जाएगा 3 plus iota into square root 3। अब हम करेंगे इन दोनों ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे सबसे पहले हम 2 को मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों वैल्यूज़ के साथ। 2 को मल्टीप्लाई करेंगे 3 के साथ, हमारे पास आ जाएगा 6। Then हम 2 को मल्टीप्लाई करेंगे square root 3 into iota के साथ, हमारे पास आ जाएगा 2 आयोटा इंटू स्क्वायर रूट 3। अब हमने इस वैल्यू को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई करना है, हमारे पास आ जाएगा plus 3 iota square root 3।
अब square root three iota and square root three iota को मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी iota square and square root three whole का स्क्वायर। नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा सिक्स, इन दोनों को हम प्लस करेंगे, हमारे पास आ जाएगा five iota square root three. Iota square की वैल्यू हमारे पास होती है माइनस वन, ये हम पुट कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा minus one, square square root के साथ कैंसिल हो गया, ब्रैकेट में आ गया थ्री। इसको मज़ीद सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा six plus five iota square root three plus minus minus three. इसको हम मज़ीद सिंप्लीफाई करेंगे, हमारे पास आ जाएगा six minus three three plus five iota into square root three. इस वैल्यू को हम ऐसे भी लिख सकते हैं five square root three into iota. अब यहाँ देखें हमारे पास ये फॉर्म बन गई ए प्लस बी आयोटा की, जो कि हमें चाहिए थी, और यही हमारा आंसर है जो कि हमने फाइंड आउट करना था। आई होप कि आपको इसके दोनों पार्ट्स की समझ आ गई होगी। नेक्स्ट इसका थर्ड पार्ट है, वो आप खुद सॉल्व करेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं इसका फोर्थ पार्ट। क्वेश्चन नंबर फाइव का फोर्थ पार्ट आपके सामने गिवन है। हमारे पास वैल्यू है three by square root six minus square root minus twelve. अब यहाँ पे देखें हमारे पास स्क्वायर रूट में आ रहा है माइनस ट्वेल्व, हम माइनस वन को सेपरेट कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा square root six minus minus one multiply by twelve. अब यहाँ से हम माइनस वन की स्क्वायर रूट को सेपरेट कर देंगे एंड ट्वेल्व की स्क्वायर रूट को सेपरेट कर देंगे। सो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी three by square root six minus minus one का स्क्वायर रूट इंटू ट्वेल्व। इसे मज़ीद सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा three by square root six minus, यहाँ पे हमने वैल्यू निकाली थी आयोटा की, हमारे पास आया था square root minus one. So square root minus one की जगह हम आयोटा पुट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा आयोटा इंटू ट्वेल्व को हम लिख सकते हैं फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री। इसको मज़ीद सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा square root six minus iota, four को हम लिख देंगे टू का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय थ्री। टू का स्क्वायर स्क्वायर रूट के साथ कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आ जाएगा two into square root three. इस वैल्यू को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, हमारे पास आ जाएगा three by square root six minus two square root three into iota. इसको जस्ट हमने रीअरेंज करके लिखा है और कुछ भी नहीं किया। अब हम करेंगे इसको रैशनलाइज। रैशनलाइज में हम डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट के साथ मल्टीप्लाई भी करते हैं और डिवाइड भी करते हैं। सो हमने इसके कॉन्जुगेट के साथ मल्टीप्लाई भी कर दिया और डिवाइड भी कर दिया। अब यहाँ पे हम थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों वैल्यूज़ के साथ, हमारे पास आ जाएगा three square root six plus three multiply करेंगे टू के साथ सिक्स आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा six into three square root iota.
divided by, यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा a minus b into a plus b is equal to a square minus b square. So हमारे पास आ जाएगा सिक्स स्क्वायर रूट का square minus two square root three iota whole का स्क्वायर। इसको हम मज़ीद सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा three square root six plus six square root three iota divided by square square root के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा सिक्स माइनस, अब यहाँ पे देखें हमारे पास स्क्वायर टू के साथ भी है, थ्री के साथ भी है एंड आयोटा के साथ भी है। सो टू का स्क्वायर हमारे पास आ जाएगा फोर, थ्री का स्क्वायर रूट स्क्वायर के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा थ्री और आयोटा का आ जाएगा स्क्वायर। अब हम इसको मज़ीद सॉल्व करेंगे, हमारे पास आएगा three square root six plus six square root three iota divided by six minus four को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व आ जाएगा। आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, सो वो हम यहाँ पे पुट कर देंगे। नेक्स्ट इसको करेंगे, हमारे पास आ जाएगा six plus twelve minus minus plus. Next हमारे पास आ जाएगा three square root six plus six square root three iota divided by eighteen, six plus twelve is equal to eighteen आ जाएगा। अब हम इसके डिनोमिनेटर को इन दोनों वैल्यूज़ के साथ सेपरेट करके लिखेंगे, हमारे पास आ जाएगा three square root six divided by eighteen plus six square root three iota divided by eighteen, three six are eighteen cancel हो जाएगा और यहाँ पे सिक्स थ्री ज़ार एटीन ये कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी square root six divided by six plus square root three iota divided by three. अब यहाँ पे देखें हमारे पास सिक्स मौजूद है, सिक्स को हम ऐसे लिख सकते हैं square root six into square root six. जब हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे हमारे पास आ जाएगा स्क्वायर रूट सिक्स होल का स्क्वायर और स्क्वायर स्क्वायर रूट के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास दोबारा से आंसर आ जाएगा सिक्स। सो हम सिक्स को लिख सकते हैं सिक्स होल का स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट। सो हमने सिक्स को लिख दिया स्क्वायर रूट सिक्स होल का स्क्वायर। इसी तरह से सेम हमने थ्री को भी लिख दिया स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर। अब यहाँ पे हमारे पास डिनोमिनेटर में स्क्वायर मौजूद है, so square square root six के साथ कैंसिल हो जाएगा। सेम इसी तरह से स्क्वायर रूट थ्री हमारे पास है, इसका स्क्वायर मौजूद है, स्क्वायर स्क्वायर रूट थ्री के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारा आंसर आ जाएगा one by square root six plus one by square root three into iota. अब यहाँ पे देखिए हमें फॉर्म चाहिए थी ए प्लस बी आयोटा की, सो हमारे पास फॉर्म बन गई ए प्लस बी आयोटा जो कि हमने फाइंड आउट करनी थी और यही हमारा फाइनल आंसर है। I hope कि आपको क्वेश्चन नंबर फाइव की समझ आ गई होगी। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स की स्टेटमेंट आपके सामने गिवन है। इसकी स्टेटमेंट है show that for all z belongs to complex number. इसमें जो हमारे पास z है वो बिलोंग करता है कम्प्लेक्स नंबर, और कम्प्लेक्स नंबर क्या होते हैं? कम्प्लेक्स नंबर होते हैं ए प्लस बी आयोटा।
क्वेश्चन नंबर 6 का फर्स्ट पार्ट आपके सामने गिवन है। इसमें हमारे पास है z square plus z bar का स्क्वायर इज़ अ रियल नंबर। हमने ये शो करवाना है कि z square plus z bar square एक रियल नंबर है। सबसे पहले हम यहाँ पे लेट करेंगे कि हमारे पास जो z है वो इक्वल होता है a प्लस बी आयोटा के। अगर z इक्वल है a प्लस बी आयोटा के, सो हमारे पास z बार इक्वल हो जाएगा a माइनस बी आयोटा के। Z बार में बेसिकली हम इसका कॉन्जुगेट ले लेते हैं, सो हमारे पास आ गया a माइनस बी आयोटा। अब हमने सॉल्व करना है z square plus z bar square. यहाँ पे हम z का स्क्वायर लेंगे, हमारे पास आ जाएगा a प्लस बी आयोटा होल का स्क्वायर प्लस z बार स्क्वायर आ जाएगा a माइनस बी आयोटा होल का स्क्वायर। अब हम इसके स्क्वायर को ओपन करेंगे, a प्लस बी होल का स्क्वायर ये फार्मूला लगाएंगे, हमारे पास आ जाएगा a square plus two a b iota plus b iota whole का स्क्वायर। नेक्स्ट हम इसके स्क्वायर को ओपन करेंगे, ए माइनस बी होल का स्क्वायर ये फार्मूला लगाएंगे, हमारे पास आ जाएगा a square minus two a b iota plus b iota whole का स्क्वायर। अब इनकी ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे, हमारे पास आ जाएगा a square plus two a b iota plus b square iota square plus a square minus two a b iota plus b square iota square. यहाँ से plus two a b iota minus two a b iota के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी a square plus b square. Iota square की वैल्यू पुट करेंगे minus one plus a square plus b square into minus one. इसे मज़ीद सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा a square minus b square plus a square minus b square. यहाँ से हमारे पास आ जाएगा two a square minus minus plus minus two b square. अब यहाँ से हम टू को कॉमन ले लेंगे, हमारे पास आ जाएगा two into a square minus b square. हमने ये शो करना था कि z square plus z bar square एक रियल नंबर है। रियल नंबर वो होता है जिसके साथ आयोटा ना हो। सो हमारा जो आंसर आया वो है two into a square minus b square. ये आ गया हमारे पास रियल नंबर। सो हम यहाँ लिखेंगे two into a square minus b square is a real number, जो कि हमने फाइंड आउट करना था और यही हमारा फाइनल आंसर है। आई होप कि आपको फर्स्ट पार्ट की समझ आ गई होगी। अब हम स्टार्ट करेंगे इसका सेकंड पार्ट। क्वेश्चन नंबर 6 का सेकंड पार्ट आपके सामने गिवन है। इसमें हमारे पास है z माइनस z बार होल का स्क्वायर इज़ अ रियल नंबर। हमने ये प्रूफ करना है कि ये एक रियल नंबर है। सो सबसे पहले हम लेट करेंगे z हमारे पास होता है a प्लस बी आयोटा एंड z बार हमारे पास आ जाता है a माइनस बी आयोटा। अब यहाँ पे हमें सबसे पहले z माइनस z बार चाहिए। सो हमारे पास आ जाएगा z माइनस z bar is equal to a plus b iota.
माइनस जी बार हमारे पास आ जाएगा a minus b iota. Next step में हम इसकी ब्रैकेट को ओपन करेंगे, हमारे पास आएगा a plus b iota minus a, इस माइनस को हम इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास आ जाएगा plus b iota plus a minus a के साथ कैंसिल, हमारे पास वैल्यू आ गई टू बी आयोटा। ये आ गया हमारे पास z माइनस जी बार। अब हमें z माइनस जी बार होल का स्क्वायर चाहिए, सो हम दोनों साइड्स पे होल का स्क्वायर ले लेंगे। अब ये स्क्वायर 2 के साथ भी है, बी के साथ भी है एंड आयोटा के साथ भी है, सो हमारे पास आ जाएगा four b square iota square. Next step में हम आयोटा स्क्वायर की वैल्यू पुट करेंगे माइनस वन, हमारे पास आंसर आ जाएगा minus four b square. Z minus z bar whole का स्क्वायर हमारे पास आ गया माइनस फोर बी स्क्वायर। और हमने फाइंड आउट करना था कि ये एक रियल नंबर है, रियल नंबर वो होता है जिसके साथ आयोटा मौजूद ना हो, सो ये आ गया हमारे पास रियल नंबर और यही इसका फाइनल आंसर है। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 6 होता है कंप्लीट। आई होप कि आपको क्वेश्चन नंबर 6 की समझ आ गई होगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।